जो एलेक्ट्रो होमेपेथी मैं डॉक्टर रंधी सर्मा माइ मोबाल नमबर 9226270508 दोस्त लोग आप कैसे हैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे अभी पीछी वीडियो में हमने एलेक्ट्रो होमेपेथी का प्लांट्स नमबर 52 तक जाना था अभी आज प्लांट्स नमबर 53 और सलास की प्रेमेडी नमबर 1 के बारे में जानेंगे और आप लोग खुशी है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब किये हुए हैं और मेरी हर तरह के अलेक्ट्रो हमेपेथी प्लांट्स की वीडियो आप लोग देख रहे हैं और मेरा आसा है कि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण और यूस्पूल मददगार होगी आपके प्रैकिस में और आसा करता हूँ कि आप लोग इस चीज़ को आगे के वीडियो भी लगाता आप देखते रहें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करते रहें तो आईए समय न लेते हुए आज की स्टार्ट करते हैं दोस्त आज हम जानेंगे सलास अब सलास का अब मेरेमिडी सलास में जो रेमिडी है सलास इसे मेडिसिन अपने कॉंस्टिपेशन के लिए काम किया जाता है जिसका भी कवज वगर रहता है तो सलास वर टू और वाई को अटेश किया जाए रात में पिलाज या पाने गरम में तो सुबह एक पत्रा सा इस्टूर जैसा होता है अब पेट साफ हो जाती है तो हम सलास में दो प्लांट्स है सलास में दो प्लांट से एक जेंटियना लूटी है और दूसरा एलो के पैंसिस है तो आज हम सलास के दो प्लांट के बारे में जानेंगे हर एक वीडियो में एक एक प्लांट्स के बारे में आपको डिटेल दिया जा रहा है ताकि आप सभी भाई को, हमारे इलेक्ट्रो होमेपेथी भाई को प्रैक्टिस में आसान हो तो ही चलिए शुरुबात करते हैं सलास का प्लांट्स नंबर वन और एलेक्ट्रो होमेपेथी का प्लांट्स नंबर 53 जेंटीनिया लूटी जेंटीनिया लूटी है इसको कॉमन नेम एलो जेंटियना अजेंटियन के नाम से जाना जाता है यह एलक्ट्रो होमेपेथी की रेमेडिज में सिर्फ और सिर्फ सलास में यूज हुआ है यह फैमली जो बिलोंग करते हैं जेंटीनिया सी फैमली से बिलोंग करती है इस तरह की जात की प्रजातियां एरोप और अमेरिका में पाई जाती हैं फ्रेंट्स और इसके जो जेंटीनिया लूटी के जो है root electro-homeopathic plants बनाने में इस्तमाल कियेंगे हैं और इसका जो indication है जो इसके में कार करने वाली छमता है वा chronic gastritis में काम करता है with gastric juice में काम करता है indigestion में काम करता है vomiting में काम करता है lack of appetite भुक ना लगना उसमें काम करता है liver congestion liver में दिक्कत है constipation उसको काम करता है और वालरी डाइस फ्रेंशन वालरी वगर बराबर काम नहीं करती है जाजूस वगरा है उसको कवर करने में मदद करती है उसको मदद करने में एक मीट उसको मदद करती है फ्रेंश और इसकी जो description इसका जो height होती है साट से सो सेंटीमीटर इस प्लैंट की हाइट होती है जिसका स्मूथ अप्राइट स्टम विच लार्ज ओवल टैप में होता है अब यहाँ दस ग्राम पर लीटर वाटर में इस्तमाल किया जाता है और उसको अगर दस ग्राम लेके एक लिटर पानी में इसका रूट को बॉयल किया जाए एक घंटे के लिए और एक कप अगर पानी के साथ में गरम पानी के साथ में पिया जाए तो हमारे पेट के लिए काफी अच्छी होते है इसमें जो कॉंस्टिवेशन पाई जाती है वो जेंटीन है टेनीन है सुगर है एसेंटियल ओयल है जो कि हमारे जो भी कॉंस्टिपेशन बने रहते हैं उसको साफ होने में मदद होती है हमदत होने के कारण हमारा पेट कॉंस्टिपेशन जो रहता है वो साफ हो जाती है और हमारे और बहुत सारे बीमारियों को रोकने का प्रयास करती है तो जेंटिनिया ड्यूटी एक ऐसी मेडिसिन है कि हमारे पेट को जादा से जादा साफ करती है और कहा जाता है पेट सफा तो हर रोब दफा तो इतना कहके आगे के और विडियो में हम आपको स्लास का प्लांट्स नम्बर सेकंड के बारे में चर्चा करेंगे अब इतनी पर हम आपनी वानी को विराम देते हैं जाए हिंद जाए लक्तो हों बेती मिलते हैं नेक्स वीडियो में